असलाम अलेकूं वीवर्ज आईटी एंटेलीकॉम अब्रेट्स के साथ मैं हुई मात्खार और आप देख रहे हैं फोन वाल लाइड तो वीवर्ज एक दफा पिर हम आपके साथ हाजिर हुए नए आईटी अब्रेट्स के साथ तो चले वीवर्ज चलते हैं अपने हैड्लाइ प्रिद्द्रेड्यों वालूच की सुलाबडरीशन के वेयर्ज थोड़ा सामें आपको वीवर्ण 1-5 स्मार्टफोन के बार में बता देता हुँ तो इस smartphone की screen size है वो 5.5 इंचेज इस smartphone की screen size है और इस smartphone के processor को देखा जाए यानि कि इस smartphone की chipset को देखा जाए तो इसमें Snapdragon 835 की chipset यूज़ की गई है यानि कि ये smartphone आपको बहुत अच्छी performance भी दे सकेगा और इसके साथ साथ ये smartphone आपको बहुत अच्छी battery time and peak दे सकेगा कि ये smartphone आपको दो RAM के साथ मिल सकता है एक तरफ आपको ये smartphone 6GB RAM के साथ भी मिल सकता है और दूसरी तरफ ये smartphone आपको 8GB RAM के साथ भी मिल सकता है और इस smartphone के जो 6GB RAM है उसकी storage जो है 128GB है और दूसरी तरफ जिस डिवाईस में 8 GB का रायम यूस किया गया है तो वो आपको 256 GB के साथ आपको ये स्मार्टफोन मिल सकता है और व्यूर्ज इस स्मार्टफोन में Android Nogit यूस किया गया है जो Android का latest वरजन इस स्मार्टफोन में यूस किया गया है Google ने जो है अपनी search results से 786 website को block कर दिया है Views ये website इसलिए block कर दी गई है क्योंकि इससे पहले भी Google ने कुछ sites को block किया था अपनी website से क्योंकि वो उनकी steps को follow नहीं कर रहे थे यानि कि Google की जो principles और steps हैं वो उनको follow नहीं कर रहे थे तो ऐसे websites को बिलकुल ही block कर देना चाहिए Views आज की जो next news हमारे पास है वो हमारे पास Apple और Samsung की devices के बारे में यानि कि Apple और Samsung devices जो UK में sale की गई हैं उनके बारे में Views मैं आपको ये बता दू कि iPhone 10 की वज़ा से Apple की market UK में इतनी high हो गई है यानि इस दफ़ा Samsung से ज्यादे devices उन्हेंने sale out की है UK में Views ये बात आप भी जानते हैं कि जब से iPhone X को launch किया गया है Samsung थोड़ा सा इस चीज में पीछे रह गया है क्योंकि Samsung की market value जो है iPhone X की वज़े से थोड़ी सी खराब हो गी है Views इस दफ़ा जो Apple devices UK में sale की गए है तो उनकी percentage है 34.4% और Samsung की devices जो UK में sale की गए है तो वो सिरफ 34% है यानि कि 0.4% जो है Apple devices ज्यादा फरोग की गई है UK में तो Views इस ते हम लोग ये अंताजा लगा सकते हैं कि जब से iPhone X market में launch किया गया है तो इसकी वाज़ा से जो है Samsung devices की जो sale value है वो थोड़ी सी market में कम हो गई है और दूसरी तरफ अगर हम लोग Huawei smartphones को देखें तो UK में जो Huawei smartphones है तो वो सिरफ 13% 2017 में sale की गए है और Views आज की जो last news हमारे पास है वो बहुत ही interesting है यानी की हमारे पास पाकिसान में black Friday के हवाले से है जैसा कि आप लोग सम जानते हैं कि कुछ लोग इसको black Friday का नाम दे रहे हैं और कहीं जगा पे ये सुनने को आ रहा है कि इसको orange Friday का नाम भी दे रहे Views जैसे आप लोग में भी देखा होगा कि internet में यानि कि social media पे आपको different different offers इस Black Friday के हवाले से मिल रही है तो viewers आज से जो है Black Friday पाकिस्तान में स्टार्ट हो गया है अगर आप इन offers को avail करना चाते हैं तो आपको different websites की थूँ और different shopping malls की थूँ आपको बहुत अच्छी offers मिल सकती है तो viewers आप इन offers को हासिल करने के लिए आज से ये Black Friday के shopping festival को enjoy कर सकते हैं पाकिस्तान में तो viewers ये थे हमारे पास आज की telecom and IT upgrades उमीद है कि ये आप के लिए useful होगी अगर आप हमें कोई suggestion देना चाते हैं कोई भी comment आप हमें देना चाते हैं तो आप हमारे comment box पे comment कर सकते हैं So that's all for now, keep watching for my life, Allah आफेस